असलाम वालेकूं वेलकम टो एस इन्फो अकडमी आज किस वीडियो में हम जो इंटेलिजन्स ब्योरो के रिटन टेस्ट हो रहे हैं तो आज का जो पेपर था वो था टीच 14 का तो आज किस वीडियो में हम इसके जो MCQs आये थे वो हम डिसकस करेंगे तो आपने वीडियो को एंड तक लासमी देखना है और इन MCQs को आप लोगों ने अच्छे तरीके से याद करना है क्योंकि जो अगले पेपर होने हैं कल डाटा एंट्री ओपरेटर का पेपर होना है उसके बाद जीडी 11 और 7 का होना है सेच को ता अपर हो रहे हैं आप इनके जो भी chews आ रहे हैं वो आप लोग अच्छे तरीके से याद करें मुझे वो आप ये सारे MCQs आप लोगों के लिए बहुत फैदामन्द हैं तो आप वीडियो को एंट तक लस्मी देखा करें और इनको अच्छे तरीके से याद किया करें और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो स सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताके उनका भी से फैदा हो सके तो चलते हैं आज के हमारे लक्चर की तरफ तो आज के जो पेपर हुआ था टीच 14 का उसके MCQs जितने भी हम हमें मिले हैं हमने कोशेश की है कि ज्ज़ादा से ज्यादा MCQs हमें मिले लेकिं जो MCQs रह गए हैं जिन्हों ने आज पेपर दीया था और उनको क्वेस्टन याद हैं वो कमिट बॉक्स में लाज़मी बताएं ताके बाकी जो लोग हैं जिन्होंने नक्स पेपर देने हैं उनका इसे पैदा हो सके तो आज की पेपर का जो पहला क्वेस्टन हमें मिला है वो है रिप्टाइल इस टू लेजर्ड फ्लावर इस टू प्लांट एंड डीजी तो यह जो है यह अनालोजी से क्वेस्टन आया था तो इसका जो आंसर था वो प्लांट अगर था जो है वो क्वेस्टन आया हुए थे वह आप लोगों ने पढ़ने हैं ताकि जो नेक्स पेपर में अगर इस तरह का कोई क्वेस्टन आया था तो आप उसको अच्छे तरिके से सॉल्व कर सकें उसके बाद आगे को एस्टन आया था एडट फ्रॉम विच की तो एमस जो एक्सल होता ह एसमें अड़र्ट करने के लिए किसी भी सैल को को एड़रेट करने के लिए जो कि यूज हो थी है वह एफ चूपडाया भी था mcqs जब हमने computer का lecture दिये थे उसमें हमने यह mcqs बढ़ाया हुआ था उसके बाद आगे question था open source operating system तो open source जो operating system है वो आपका Linux है जो है वो operating system की काफी सारी जो है वो types है लेकिन जो open source operating system है वो unix है उसके बाद आगे चलते हैं आगे मारे पास question पूछा गया था extension of Excel Excel की जो extension है वो है .xlsx तो यह इसकी extension है अब आप लोगों ने क्या करना है आप लोगों ने आप पावर पॉइंट की extension भी याद कर लेनी है और word की extension भी याद कर लेनी है ताके वो next paper में हो सकता है कि इन में से कोई ना पूछ ले उसके बाद आगे मारे पास question था son name of holy prophet ﷺ बन फ्रॉम मारिया रजियल्लाहु ताला नहो तो हमारे पहरे नभी पाक ﷺ के तीन बेटे थे और चार बेटियां थी तो जो बाकी सारे थे अज़ूर ﷺ की उलाद थी वो हजरत खतीजा रजियल्लाहु तालाहु नहों से हमारे पहरे नभी पाक ﷺ को हुई और हैक जो बेटा है हजरत इबरहीम रजियल्लाहु तालाहु तालाहु यह हमारे पहरे नभी पाक ﷺ को जो हजरत मारिया रजियल्लाहु तालाहु से हुए थे उसके बाद आगे चलते हैं आ तो fasting मतलब रोजा. fasting का मतलब होता है रोजा. रोजे का आपको पते ही है कि क्या मतलब होता है. उसके बाद आगए है hello का पूछा गया था. यह क्या है noun है? subject है? यह preposition है? यह आपका noun है. यह noun है. उसके बाद आगे चलते हैं. आगे मारे पास SDD full form पूछा गया था sddd की full form क्या है तो इसकी full form है solid state drive तो यह इसकी full form है उसके बाद आगे चलते हैं इसी तरह ही कल वाला paper आया था उसमें जो है वो abbreviation भी पूछे गया थे उसमें MS word के related question पूछा गया था और जो है वो पूछा गया था उसके बाद English के question इसी तरह के ही question पूछे गयते है इसलामयाद के तो इसी तरह आप लोगों ने जो है वो याद कर लेनी हैं बाकी मजीद जो एक दिन आपके पास है जिन्होंने जीडी 11 और जीडी 7 का paper देना है वो इसको अच्छे तरीके से पढ़ें इंशालला उनका paper अच्छा हो जाएगा उसके बाद आगे मारे पास question था cv create in which software तो cv जो है वो ms word में भी create हो जाती है अडॉब में भी create हो जाती है उसके बाद google doc जो है उसमें भी create हो जाती है तो इन में से जो भी option था paper में वो ठीक था उसके बाद आगे जो है वो हमारा question था imperative sentence imperative sentence कौन 세 होते हैं a sentence that gives a command or instruction ऐसे sentence जिन में किसी काम को करने का हुकम दिया जाए उनको कौन से sentence कहते है उनको imperative sentence कहते हैं तो इसका जो right answer है वो ये था ऐसे sentence जिन में किसी काम के करने का हुकम दिया जाए उसके बाद आगे चलते हैं आगे मारे पास जुए वो ambiguous का intonium पूछा गया था ambiguous का intonium जुए वो हमालोजी है उसके बाद जुए वो अगला मारे जुए वो intonium के related question था अगला मारे पास जो है वो synonym के related question था imperious का synonym पूछा गया था authoritative या dominant जो है वो imperious का synonym है synonym और इंटोनियम के related question पूछे गया थे उसके बाद आगे मारे पास question है which agreement was done after the war of 1964 तो 1964 के बाद जो agreement sign किया गया था वो ताशकंट agreement था कल शिमला agreement के बारे में पूछा गया था आज उसने ताशकंट agreement के बारे में पूछ लिया है तो इस टाइम जो है वो पाकिस्तान के प्रेजिडेंड थे अयूब खान साब ये उनकी क्यादत में ये agreement sign हुआ था उसके बाद आगे मारे पास जो है वो math के related IQ के related question पूछे गया थे और इसमें physics के related काफी ज्यादा question पूछे गया थे क्योंकि ये teach है इसकी जो relative subject है इसका वो physics है इसमें physics के MCQs ज्यादा पूछे गया थे अगर किसी को exact MCQs physics के याद हो कि कौन कौन से पूछे गया थे तो उन्होंने लाजमी comment box में बताने हैं ताके बाकी सब का इससे फैदा हो सके तो अगला हमारे पास question था train start moving 10.15 reach 2.13 find total time वो कह रहा कि एक train जो है वो 10.15 पर चली थी और 2.30 पर वो अपनी मंजल पर पहुंच गई तो उसको कितना मंजल तक पहुंचने के लिए तो यह आपका right answer था अब यह कैसे आया आप लोगों ने देखना है कि 10.15 पर वो चली गई थी चली थी तो 10.11.1 और 12.2 1.3 और 2.4 सीदे सीदे 4 आपके यह हो गया और 15 यह और 30 ही है इसमें से 15 माइनस करें तो पीछे 15 बचते हैं तो इस तरह यह आपका चार गैंटे और उसको 15 मेंट लगें अपनी मंजल तक पहुंचने में उसके बाद आगे वो कह रहा है अब यह कैसे आया जब आप 60 परसंट लेगे 120 का 120 का 60 परसंट आपके पास 72 आएगा 72 जब आएगा आपके पास तो उसको आप 72 को जब आप एड़ करेंगे 120 में तो यह आपका टोटल बन जाएगा 192 तो इस तरह यह क्वेस्टिन सॉल हुआ है उसके बाद अगला मारे पास क्वेस्टिन है इसकी कोई समझ नहीं आई कि यह किस तरह क्वेस्टिन आया हुआ था लेकिन इसका जो आंसर है वह 12 या कोई और है तो यह आप लोगों ने कॉमेट बॉक्स में जिन्होंने पेपर द लाएं यह किस तरह क्वेस्टिन था इसके बाद आगे मारे पास एक को आशना आया हुआ था इस तेंस बीटीवीन टू ट्रेन इस वन फिफ्टी किलो मिटर हैं वन ट्रेंट सपीड सिक्सी किलो मिटर पर आवर एड़ अधर इस फोर्टी किलो मिटर पर आवर वाट वील ब इस पीड सिक्स्टी किलो मिटर और अधर की दूसरी की स्पीड फोर्टी किलो मिटर है तो यह दोनों कब अपनी मंजल पर कितना टाइम लगेगा इनको एक दूसरे के स्पीड बराबर करने में तो एक गैंटा और तीस मिनट इनको मजीद लगेंगे एक ट्रेन को दूसरी क्रेन के बराबर आने तक अबाद आगे मारे पास क्वेस्टेन है ऊँआ हुआ था सर्टी सिक्स इसटो 4 यानि के वह कह रहा है तो नाइन जो आपका वन की अकवल और अब आप यह सोच रहे होंगे कि यह कैसे वान की एकवल होगा तो आप लोगों ने देखना है कि छो तो ये आपका कितना आ जाएगा आपका 9 आ जाएगा इसका अंसर आ जाएगा 9 आपका 36 को जब आप 4 पर डिवाइड करेंगे तो ये आपका अंसर 9 आ गया ये 9 आ गया और अब आप 9 है 9 को आप जब 9 पर डिवाइड करेंगे मतलब इसका अंसर 9 आया था और 9 को जब आप 9 प आजागी होगी तो यह हमें आज के पेपर के iam see quiz मिले हैं अगर किसी को मजीद इसके iam see quiz यादों तो वो comment box में लाजमी बता है ताके बाकी सब का भी इससे फायदा हो सके तो अगर आप लोगों को मारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनका भी इससे फैदा हो सके तो मिलते हैं इन्शालला का लेक नई वीडियो के साथ तो जब तक अपना बहुत ज़्यदा ख्यार रखिये अल्ला आफिस